जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज के वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर हिंदी साहित्य के। तो वीडियो को पूरा अवश्य देखना है। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जानकारी आपके यहाँ तक पहुंचे। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। वन लाइनर ये क्वेश्चन है, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर है। तो आज का फर्स्ट क्वेश्चन, हिंदी का प्रथम अभिनीत नाटक है तो कौन सा है ये आपके लिए यहाँ पर बताना है। हिंदी का प्रथम अभिनीत नाटक जो है जानकी मंगल है, ये अभिनीत नाटक हिंदी का प्रथम, और शीतला प्रसाद खत्री जी का ये क्या है अभिनीत नाटक है जानकी मंगल। अगला क्वेश्चन क्या है, प्रसाद का प्रथम ऐतिहासिक नाटक है तो प्रसाद जी का प्रथम ऐतिहासिक नाटक कौन सा है तो आपका राइट आंसर है यहाँ पर राजश्री। इसका प्रकाशन काल क्या है तो 1915 इसका प्रकाशन काल है। हिंदी का प्रथम एकांकी है तो हिंदी की प्रथम एकांकी यहाँ पर पूछी है तो आपका सही आंसर है यहाँ पर एक घूंट। एक घूंट जो है हिंदी की प्रथम एकांकी है और ये प्रसाद जी की एकांकी है। अगला क्वेश्चन क्या है तो देखिए, आचार्य रामचंद्र शुक्ल की पहली सैद्धांतिक आलोचना कृति है किसकी, रामचंद्र शुक्ल जी की। तो पहली सैद्धांतिक आलोचना कृति जो है वह काव्य में रहस्यवाद है। कौन सा, काव्य में रहस्यवाद आपका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, रस विवेचन को पहली बार मनोवैज्ञानिक आधार प्रदान किया तो किसने किया ये आपके लिए यहाँ पर बताना है। तो आपका यहाँ पर राइट आंसर है आचार्य रामचंद्र शुक्ल आपका सही आंसर है। देखिए, रस विवेचन को पहली बार मनोवैज्ञानिक आधार प्रदान जो किया था वह आचार्य रामचंद्र शुक्ल आपका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, साधारणीकरण का प्रथम उपयोग प्रयोग करता है तो कौन है, साधारणीकरण का प्रथम प्रयोगकर्ता कौन है ये आपसे पूछा है तो भट्टनायक आपका यहाँ पर सही आंसर है। भट्टनायक राइट आंसर है, बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन है, हिंदी में प्रथम आत्मकथा, तो हिंदी में प्रथम आत्मकथा कौन सी है तो अर्धकथानक आपका राइट आंसर है। अर्धकथानक सोलह सौ इकतालीस की ये है और बनारसी दास जी की यह है अर्धकथानक और हिंदी की प्रथम आत्मकथा है। अगला क्वेश्चन क्या है, हिंदी में प्रथम जीवनी कौन सी है ये आपके लिए बताना है। हिंदी में प्रथम जीवनी जो है भक्तमाल 1585 में नाभादास और प्रथम मौलिक जीवनी लेखक, प्रथम मौलिक जीवनी लेखक हैं कौन, कार्तिक प्रसाद खत्री और मीराबाई का जीवन चरित्र, ये जो है अठारह सौ तिरासी की है। अगला क्वेश्चन है, हिंदी में प्रथम संस्मरण है तो कौन सा हिंदी में प्रथम संस्मरण ये आपके लिए बताना है। क्वेश्चन नंबर 50 का राइट आंसर तो हरिवत का संस्मरण आपका राइट आंसर है, बाल मुकुंद गुप्त द्वारा रचित। अगला क्वेश्चन क्या, हिंदी में प्रथम रेखा चरित्र रेखा चरित्र रेखा चित्र कौन सा है ये आपके लिए बताना है। हिंदी में प्रथम रेखा चित्र जो है वह है कौन सा, पद्म पराग उन्नीस सौ उनतीस पद्म सिंह शर्मा का। अगला क्वेश्चन क्या है, हिंदी में प्रथम रिपोर्टाज, हिंदी में प्रथम रिपोर्टाज कौन सा, लक्ष्मीपुरा, लक्ष्मीपुरा है उन्नीस सौ अड़तीस का शिवदान सिंह चौहान जी का। अगला क्वेश्चन क्या है, हिंदी गद्य हिंदी गद्य काव्य की प्रथम रचना कौन सी है? ये रचना बताना है आपके लिए। हिंदी गद्य काव्य की प्रथम रचना जो है साधना है। कौन सी है? साधना। और इसके जो लेखक हैं वह राय कृष्ण दास हैं। अगला क्वेश्चन है, हिंदी साहित्य का इतिहास का प्रथम व्यवस्थित ग्रंथ कौन सा है? हिंदी साहित्य का इतिहास का प्रथम व्यवस्थित ग्रंथ जो है हिंदी साहित्य का इतिहास रामचंद्र शुक्ल जी का है, है। अगला क्वेश्चन है, परंपरा की दृष्टि से रचित हिंदी साहित्य का इतिहास प्रथम ग्रंथ है। तो हिंदी साहित्य की भूमिका हजारी प्रसाद द्विवेदी की। हिंदी साहित्य की भूमिका एक ग्रंथ जो है हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का है। अगला क्वेश्चन है, साहित्य इतिहास का प्रथम मार्क्सवादी ग्रंथकार कौन है? साहित्य इतिहास का प्रथम मार्क्सवादी ग्रंथकार कौन है? तो छप्पन का सही आंसर है आपका रामविलास शर्मा, आपका राइट आंसर यहाँ पर होगा। खड़ी बोली पद्य का प्रथम उपयोग प्रयोग करता है, तो खड़ी बोली पद्य का पद्य का पूछा है प्रथम प्रयोगकर्ता कौन है? अमीर खुसरो आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा। खड़ी बोली की प्रथम गद्य रचना कौन सी? गद्य रचना पूछा है आपसे, तो छंद छंद वर्ण चंद छंद वर्णन की महिमा गंग कवि की है, है और प्रथम गद्य रचना है खड़ी बोली की। अगला क्वेश्चन है, खड़ी बोली में साहित्य स्वरूप का सर्वप्रथम प्रयोग किया है। तो खड़ी बोली में साहित्य स्वरूप का सर्वप्रथम जो प्रयोग किया है वह क्या है? रामप्रसाद निरंजनी ने योग भाषा वशिष्ठ में, योग भाषा वशिष्ठ में। अगला क्वेश्चन क्या है? प्रथम हिंदी पत्र, तो आपका राइट आंसर है उदंत मार्तंड। देखिए ये हिंदी का प्रथम पत्र है, हिंदी का प्रथम पत्र पूछा है आपसे, उदंत मार्तंड आपका राइट आंसर है। और जो है यह जो प्रकाशित हुआ था ये आपका ये पत्र जो है 30 मई 1826 से। अगला क्वेश्चन है, सर्वप्रथम हिंदी दैनिक पत्र कौन सा है? सर्वप्रथम हिंदी दैनिक पत्र बताना है। सर्वप्रथम हिंदी दैनिक पत्र जो है वह है समाचार सुधा वर्षण अठारह सौ चौवन, अठारह सौ चौवन आपके लिए याद रखना। अगला क्वेश्चन, हिंदी की प्रथम लघु पत्रिका कौन सी है? हिंदी की प्रथम लघु पत्रिका जो है वह कौन सी है? तो नए पत्ती, नए पत्ती है ये जो है हिंदी की प्रथम लघु पत्रिका है, किसकी है? लक्ष्मीकांत वर्मा जी की। अगला क्वेश्चन, हिंदी में प्रकाशित प्रथम ग्रंथावली है, तो हिंदी में प्रकाशित प्रथम ग्रंथावली कौन सी है? तो भारतेंदु ग्रंथावली आपका यहाँ पर सही आंसर है, भारतेंदु ग्रंथावली राइट आंसर आपका यहाँ पर है। हिंदी के प्रथम साहित्य अकादमी पुरस्कार कौन है? ये आपके लिए बताना है। हिंदी के लिए प्रथम साहित्य अकादमी पुरस्कार प्राप्तकर्ता कौन है ये आपके लिए बताना है। तो वह है माखनलाल चतुर्वेदी। हिमतरंगिनी के लिए इनको मिला था साहित्य अकादमी पुरस्कार सर्वप्रथम। किसको? माखनलाल चतुर्वेदी को। कब मिला था अगर पूछा जाए? 1955 में। कब? 1955 में। कौन सी रचना के लिए? हिमतरंगिनी के लिए। अगला क्वेश्चन क्या है? ज्ञानपीठ ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित प्रथम हिंदी साहित्यकार पंत हैं। तो इनकी कौन सी रचना को दिया गया था ये पुरस्कार? चिदम्बरा के लिए उन्नीस सौ अड़सठ में। कब? उन्नीस सौ अड़सठ, याद रखना उन्नीस सौ अड़सठ आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, क्या पूछा गया है? तो देखिए कि ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित प्रथम हिंदी महिला साहित्यकार कौन है? तो महिला पूछा है आपके लिए, महिला में बताना है। तो ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित प्रथम हिंदी महिला साहित्यकार जो है महादेवी वर्मा है। और इनको जो महादेवी वर्मा जी को ये जो मिला था ये सम्मान ज्ञानपीठ पुरस्कार, ये इनके लिए मिला था। यहाँ पर इनकी रचना जो है यहाँ पर कब मिला था? ये मिला था इनको उन्नीस सौ बयासी में। अगला क्वेश्चन है व्यास सम्मान बताना है। तो व्यास सम्मान जो है यह व्यास सम्मान के बारे में देखिए यहाँ पर व्यास सम्मान, प्रथम व्यास सम्मान मिला था, किसको मिला था प्रथम व्यास सम्मान? तो भारत के भाषा परिवार और हिंदी डॉक्टर रामविलास शर्मा जी को मिला था। और कब मिला था? उन्नीस सौ इक्यानवे में। तो ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, क्या है अगला क्वेश्चन? कि प्रथम विश्व हिंदी सम्मेलन कब हुआ था? और देखिए ये जो हुआ था कहाँ पर हुआ था ये भी बताएं, तो आपका राइट आंसर है यहाँ पर कि ये जो हुआ था प्रथम हिंदी विश्व सम्मेलन ये नागपुर में हुआ था। कब हुआ था? तो उन्नीस सौ पचहत्तर में हुआ था। अगला क्वेश्चन है एम ए हिंदी का सर्वप्रथम शिक्षण शिक्षण प्रारंभ हुआ तो कहाँ से हुआ? तो आपका राइट आंसर है एम ए हिंदी का सर्वप्रथम शिक्षण प्रारंभ हुआ काशी हिंदू विश्वविद्यालय में। कब हुआ? उन्नीस सौ इक्कीस में। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है? अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है आपसे, यहाँ पर देखिए कि काशी हिंदू विश्वविद्यालय के प्रथम हिंदी विभागाध्यक्ष विभागाध्यक्ष थे तो कौन थे? तो आपके लिए यहाँ पर बताना है। तो श्याम सुंदर दास आपका राइट आंसर यहाँ पर होगा। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है? तो देखिए क्वेश्चन नंबर आपका इकहत्तर है यहाँ पर, साहित्य अकादमी का प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो साहित्य अकादमी के प्रथम अध्यक्ष बताना, इकहत्तर का राइट आंसर बताना है। पंडित जवाहरलाल नेहरू आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा, पंडित जवाहरलाल नेहरू। हिंदी साहित्य परिषद का प्रथम अध्यक्ष, तो हिंदी साहित्य परिषद के प्रथम अध्यक्ष आपके लिए बताना है, तो पुरुषोत्तम दास टंडन आपका राइट आंसर है। ये जो थे हिंदी साहित्य परिषद के प्रथम अध्यक्ष थे। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है? देखिए संयुक्त राष्ट्र संघ में हिंदी में भाषण देने वाला प्रथम व्यक्ति, ये क्वेश्चन कई बार पूछा जा चुका है। तो संयुक्त राष्ट्र संघ में हिंदी में भाषण देने वाले प्रथम बिहार जो प्रथम व्यक्ति थे अटल बिहारी वाजपेयी थे। कब दिए थे इन्होंने ये भाषण? उन्नीस सौ सतहत्तर में, उन्नीस सौ सतहत्तर। अगला क्वेश्चन क्या पूछा है? हिंदी भाषा का प्रथम वैज्ञानिक इतिहास है। तो हिंदी भाषा का प्रथम वैज्ञानिक इतिहास है, तो आपका राइट आंसर है यहाँ पर हिंदी भाषा का इतिहास उन्नीस सौ तैंतीस, जो धीरेन्द्र वर्मा आपका यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है हिंदी का प्रथम या हिंदी का पहला स्वतंत्र मौलिक निबंध है, तो कौन सा है ये आपके लिए बताना है। तो क्वेश्चन नंबर पचहत्तर है और पचहत्तर का राइट आंसर है आपका राजा भोज का सपना। हिंदी का पहला स्वतंत्र मौलिक निबंध है राजा भोज का सपना और इसके जो लेखक राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद। अगला क्वेश्चन है प्राचीनतम गद्य, प्राचीनतम गद्य कौन सा है?
तो पद्य चंपू काव्य राउरवेल रोड़ा कवि का है, ये आपके लिए रोड़ा कवि याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, ब्रजभाषा गद्य की प्रथम रचना है। तो ब्रजभाषा गद्य की प्रथम रचना है कौन सी है? श्रृंगार रस मंडन, गोसाई विठलनाथ की है। किसकी? गो, गोसाई विठलनाथ की श्रृंगार रस मंडन। अगला क्वेश्चन है, आधुनिक खड़ी बोली हिंदी गद्य का जनक है, तो कौन है? क्वेश्चन नंबर अठहत्तर का राइट आंसर, आधुनिक खड़ी बोली हिंदी गद्य का जनक है तो भारतेंदु हरिश्चंद्र आपका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, हिंदी की पहली वैज्ञानिक कहानी है। तो हिंदी की पहली वैज्ञानिक जो कहानी है चंद्रलोक की यात्रा, आपका राइट आंसर यहाँ पर चंद्रलोक की यात्रा। फ्लैशबैक पद्धति आधारित प्रथम रचना है तो कौन सी है? तो ये क्वेश्चन तो आपका बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है कि फ्लैशबैक पद्धति आधारित प्रथम रचना जो है उसने कहा था, आपका राइट आंसर उसने कहा था। हिंदी आलोचना के प्रवर्तक कौन है? ये क्वेश्चन महत्वपूर्ण पूछा गया है। हिंदी आलोचना के प्रथम जो हिंदी आलोचना के प्रवर्तक भारतेंदु आपका राइट आंसर यहाँ पर है। अगला क्वेश्चन है, हिंदी के प्रथम लक्षण ग्रंथकार कौन है? तो हिंदी के प्रथम लक्षण ग्रंथकार जो हैं वह हैं केशवदास। कौन है? केशवदास आपका यहाँ पर राइट आंसर है। केशवदास आपका राइट आंसर। तो बिल्कुल इस प्रकार अपने यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन कंप्लीट हुए हिंदी साहित्य के। तो कैसा लगा ये वीडियो कमेंट में आपके लिए बताना है। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जानकारी आपके यहाँ तक पहुंचे। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना है और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।